बड़ी खबर विद्यार्थियों के लिए, जहां सीबीएसई 12वीं की बोर्ड परीक्षाएं स्थगित और 10वीं के एग्जाम्स कैंसिल। केंद्रीय शिक्षा मंत्री ने ट्वीट कर दी जानकारी। परीक्षा को लेकर 1 जून को लिया जाएगा फैसला। 10वीं और 12वीं को मिलाकर 30 लाख से ज्यादा स्टूडेंट्स ने देनी थी परीक्षा। कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए केंद्र सरकार ने सीबीएसई की 10वीं और 12वीं की परीक्षाएं टाल दी है। 10वीं के सभी छात्र प्रमोट किए जाएंगे, जबकि 12वीं की परीक्षा फिलहाल टाल दी गई है। इस पर 1 जून को फैसला लिया जाएगा। केंद्रीय शिक्षा मंत्री ने ट्वीट कर यह जानकारी दी है। आपको बता दें कि 12वीं की परीक्षाएं जो 4 मई से 14 जून तक होनी थी, उन्हें टाल दिया गया है। सीबीएसई बोर्ड 1 जून को रिव्यू करेगा। इसके बाद 12वीं की परीक्षाओं पर फैसला किया जाएगा। एग्जाम से कम से कम 15 दिन पहले छात्रों को परीक्षाओं की सूचना दी जाएगी। 10वीं की परीक्षाएं कैंसिल कर दी गई हैं। ये भी 4 मई से 14 जून तक होनी थी। 10वीं के छात्र प्रमोट होंगे। बोर्ड इसके लिए एक क्राइटेरिया तय करेगा, जिसके तहत छात्रों को प्रमोशन मिलेगा। अगर कोई छात्र रिजल्ट को लेकर संतुष्ट नहीं है तो उसे परीक्षा देने का मौका दिया जाएगा। ये परीक्षाएं परिस्थितियों के सुधार के बाद ही करवाई जाएंगी। ये फैसले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक की बुधवार दोपहर करीब घंटे भर की चली बैठक के बाद लिया गया है। इससे पहले कई नेता और राज्य सरकारें सीबीएसई की बोर्ड परीक्षाएं टालने की मांग कर चुके हैं। इसमें दिल्ली और पंजाब भी शामिल हैं। सीबीएसई की बोर्ड की परीक्षाओं में 10वीं और 12वीं को मिलाकर 30 लाख से ज्यादा स्टूडेंट्स शामिल होने वाले थे। आपको बता दें कि कोरोना से महाराष्ट्र, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश समेत कई राज्य बहुत ज्यादा प्रभावित हैं। ऐसे में एग्जाम्स करवाना बड़ी चुनौती है। आपको बता दें कि कल ही दिल्ली में कोविड 19 के बढ़ते मामलों को देखते हुए मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने परीक्षाओं को रद्द किए जाने की मांग की थी। अरविंद केजरीवाल और उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने केंद्र सरकार से परीक्षा रद्द करने की अपील करते हुए कहा कि परीक्षा केंद्र वायरस के संक्रमण को फैलाने में सहायक साबित हो सकते हैं। इसी बीच पंजाब के सीएम कैप्टन अमरिंदर सिंह ने भी केंद्र को पत्र लिखकर 10वीं 12वीं की बोर्ड की परीक्षाओं को स्थगित किए जाने की अपील की थी। कोविड 19 महामारी के बढ़ते मामलों को देखते हुए महाराष्ट्र ने भी राज्य बोर्ड परीक्षाएं स्थगित कर मई के आखिर या जून में कराने का फैसला लिया है। इसके अलावा मध्य प्रदेश माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने कक्षा 10-12 परीक्षाएं आगे के लिए टाल दी है। एमपी बोर्ड 10वीं 12वीं की परीक्षाएं 30 अप्रैल से शुरू होनी थी। एमपी स्कूल एजुकेशन विभाग जल्द ही नई घोषणा तारीखों की करेगा।
ब्रेकिंग न्यूज रास बसेरा आपके लिए लेकर आए हैं खास मौका, वो भी हरियाणा सरकार की अफोर्डेबल हाउसिंग योजना के साथ, जिसके तहत आपको मिलेगी छह लाख रुपए तक की सुविधाओं के रूप में सब्सिडी, जैसे कि free parking, EDC, IDC free, club charges free और मेंटेनेंस फ्री और कोई हिडन चार्जेस भी नहीं।
तो आज ही बिना देर किए अपने सपनों का घर बुक करें।